हेलो वच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे प्रिथबी और हमारा जीवन, कच्छा छो की पुस्तक को जिसमें हम पढ़ेंगे पाठ दो, प्रिथबी और चंद्रमा, जिसके अभ्यास प्रश्न को हल करेंगे प्रश्न एक, निम्न लिखित प्रश्नों के संचेप में उत्तर दीजिए को, चंद्रमा हमें तारों से बड़ा क्यों दिखाई देता है तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा चंद्रमा प्रिथवी के अधिक निकट होनी के कारण तारों से बड़ा दिखाई देता है खो हम चंद्रमा का ये कही भाग क्यों देख पाते हैं तो इस प्रस्ण का उत्तर हो जाएगा चंद्रमा अपने अक्ष पर घूमते हुए 27 दिन 7 घंटे और 49 मिनट में प्रिथवी का एक चक्कर पूरा करता है परन्तु इस अवधि में प्रिथवी भी सूर्य की परिक्रमा करते हुए अपनी काक्षा में आगे बढ़ जाती है इसलिए प्रिथवी पर किसी अस्थान के उपर से पूरी प्रिथवी की परिक्रमा करके फिर उसी अस्थान के उपर आने में चंद्रमा को 29 दिन 12 घंटे और 44 मिनट लगते हैं इतने ही समय में चंद्रमा अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा करता है इसी कारण हमें सदयव चंद्रमा का एक ही भाग दिखाई देता है प्रश्न एक गः चांदनी किसे कहते हैं तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा चंद्रमा सूर्य के प्रकास से प्रकासित होता है यह सूर्य के प्रकास को परावर्तित करता है जो हमारी फ्रिथवी परलगवग एक तसमलों 2-5 सेकेंड में पहुचता है इस प्रकास को ही चादनी कहते हैं प्रश्न 1 गह, भारत के प्रथम अंतरी छेयातरी कौन थे? इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा भारत के प्रथम अंतरी छेयातरी राके-सर्मा थे प्रश्ण एक अंग शूर्य ग्रहण के समय क्या सावधानिया बरतनी चाहिए तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा बैज्ञानिकों के अनुसार सूर्य ग्रहण के समय सूर्य से खतरनाक किंडे निकलती है ये किर्णे हमारी आँखों के लिए हानिका रखें और हमें अंधा भी बना सकती हैं इसलिए सुर्य ग्रहण को नंगी आँखों से नहीं देखना चाहिए बलकि इसे बैज्यानिकों द्वारा निर्धारित विसेश चस्मे से ही देखना चाहिए प्रश्ण संख्या दो रिक्त अस्थानों की पूर्ति कीजिए को रात के आकास में सरवादिक चमकीला आकासिय पिंड चंद्रमा है तो को में हम भरेंगे चंद्रमा ख़ चंद्रमा का व्यास प्रिथवी के व्यास का एक चोथाई है तो इसमें हम भरेंगे एक चोथाई प्रश्ण दो गर चंद्रमा अपनी धूरी पर 29 दिन 12 गंटा और 44 मिनट में एक चक्कर पूरा करता है तो इसमें हम भरेंगे 29 दिन, 12 घंटा और 44 मिनट प्राश्न दो, घर चंद्रमा पर पहुँचने वाला प्रथम व्याक्ती नील आर्म स्ट्रोंग था तो इसमें हम भरेंगे नील आर्म स्ट्रोंग प्राश्न दो, अंग शूर्य ग्रहण के समय चंद्रमा की छाया प्रिथवी पर पड़ती है तो इसमें हम भरेंगे चंद्रमा की छाया प्रिथवी पर पड़ती है प्रश्न दो च अंतरिच की यात्रा करने वाले प्रथम भारतिय राकेश सर्मा है तो इसमें हम भरेंगे राकेश सर्मा प्रस्न संख्या 3 सही कथन के सामने सही तथा गलत कथन के सामने गलत का निसान लगाई है प्रस्न 3 क चंद्रग्रहण के समय प्रिथवी की छाया चंद्रमा पर पड़ती है तो ये सही तो इसमें हम लगाएंगे सही का निसान प्रस्न तीन ख, चंद्रमा का प्रिथवी के चारो और घूमना परिभ्रमण कहलाता है तो इसमें हम लगाएंगे गलत का निसान प्रस्न तीन ग, सूर्य ग्रहण को नंगी आँखों से देखना चाहिए तो इसमें हम लगाएंगे गलत का निसान प्राष्ण तीन घव आर्यभट ने सुर्य ग्रहण चंद्र ग्रहण की बैज्यानिक ब्याख्या की थी तो इसमें हम लगाएंगे सही का निसान प्राष्ण संख्या चार अस्तंभो का सही मिलान कीजिए यूती तो यूती का मिलान हम करेंगे अमावस्या से प्राष्ण अंतरी छे यात्री तो इसका हम मिलान करेंगे यूरी गागरीन से वी यूती तो वी यूती का हम मिलान करेंगे फूडिमा से चंद्रमा पर जाने वाला प्राष्ण व्याक्ती तो इसका हम मिलान करेंगे नील आर्म श्ट्रोंग तो यह वीडियो आपको कैसा लगा अगर अच्छा लगा तो इसे लाइक करें सब्सक्राइब करें और सेयर करें धन्यवाद